हेलो लवली चिल्ड्रन, इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको चेंज द नंबर ही कराए थे, बट वो पार्ट वन था। पार्ट वन था मतलब इजीएस्ट वन था। अब हम पहुँचे हैं पार्ट टू पर। तो इसमें जो है आपको थोड़े डिफरेंट तरह से मिलेंगे, वहाँ से थोड़े से वहाँ वाले भी मिलेंगे, वहाँ जैसे मिलेंगे, मतलब सेम वर्ड तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, लेकिन आपको थोड़े से डिफरेंट मिलेंगे यहाँ पे। तो अब हम क्या करेंगे, पार्ट टू करेंगे। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो देख लीजिए, ताकि वहाँ से आप स्टार्ट करके फिर यहाँ पे पहुंचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उसमें मैंने एक्सप्लेन भी किया है आपको कि चेंज द नंबर क्या होता है, सिंगुलर पलूरल क्या होता है। चलो थोड़ा सा यहाँ भी बता देती हूँ। सिंगुलर मतलब एक वचन, पलूरल मतलब बहुवचन। चेंज द नंबर मतलब वचन बदलो, जैसे हिंदी में होता है, ठीक है। तो ये है इसका पार्ट टू। पार्ट वन इससे पहले वाली वीडियो में था। तो चलिए अब करते हैं इसमें। फर्स्ट जो है वॉच। वॉच का होता है watches, ठीक है, ई एस लगता है। वॉच का मतलब होता है घड़ी, ठीक है, घड़ी जो हम कलाई पे बांधते हैं उसको बोलते हैं वॉच, ठीक है, रिस्ट वॉच बोलते हैं उसको, ठीक है। जो दीवार पे लगाते हैं उसको नहीं, उसको तो क्लॉक बोलते हैं, ठीक है। और ये जो होती है वॉच, जैसे कि हमने टेबल पे रखी है तो, या फिर हमने जो रिस्ट में पहनी है, रिस्ट वॉच बोलते हैं। वॉच, watches, घड़ी, घड़ियां, ठीक है। बीच, beaches. बीच क्या होता है, समुद्र का किनारा, समुद्र के किनारे को हम बीच बोलते हैं, ठीक है। तो बीच, beaches, ई एस लगेगा यहाँ पर भी, ठीक है। मॉस, मॉस, मॉसेस, ठीक है। मॉस का मतलब होता है काई, ठीक है, mosses, M O double S E S. Glass, glasses, E S लगेगा इसमें भी। आपको पता ही है कि glass क्या होता है, बताने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है cloth. Cloth मतलब कपड़ा, और clothes ई एस लगता है तो कपड़े, cloth, clothes, कपड़ा, कपड़े। नेक्स्ट है बेंच। बेंच, बेंचेस, सबको पता है बेंच क्या होता है, स्कूल में जाते हो बेंचेस पे बैठते हो, पता है आपको, है ना। Bench, this is a bench, these are two benches, ठीक है। अगर एक बेंच के बारे में बात करनी है तो this is a bench, these are two benches, या फिर these are many benches, there are many benches in my class, there are forty benches in my class, ठीक है। तो बेंचेस लिखेंगे। आगे है पटेटो। पटेटो मतलब आलू, पटेटोज, ठीक है। कई लोग ना इसको पोटैटो बोलते हैं, पोटैटो नहीं बेटा, इसको ये नहीं ओ लगा हुआ है तो potato, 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 potatoes, ठीक है। और आलू, और बहुत सारे आलू को भी, जो आलू को हिंदी में तो आलू ही बोलते हैं और उसका जो बहुवचन होता है, लेकिन english में पटेटोज, ई एस लग गया। उसके बाद सिटी, सिटी मतलब शहर, और सिटीज मतलब बहुत सारे शहर, ठीक है, दो से ज्यादा शहर, दो या दो से ज्यादा, सिटी, सिटीज।
Next is duty duties ठीक है? ड्यूटी का क्या मतलब होता है? अपनी ड्यूटी करनी है आपको। ड्यूटीज़ ठीक है? ज़्यादा आई ई एस इसमें आई ई एस लगता है। देखो डिफरेंट हो गया ये ई एस के बजाय। सिटी में भी सिटीज़ आई ई एस होता है ड्यूटी में भी आई ई एस जहाँ पर एंड में वाई लगता है ना, वहाँ पर ज़्यादातर जो है आई ई एस ही लगता है। वाई हट जाता है और आई ई एस लग जाता है। फ्लाई फ्लाइज फ्लाई क्या होता है? मक्खी। जैसे हाउस फ्लाई होती है, जो घर में मक्खी घूमती है, उसको फ्लाई बोलते हैं, ठीक है? Fly flies F L I E S ये उड़ने वाला फ्लाई नहीं है, क्योंकि वो वर्ब में आता है। ये जो numbers हम चेंज करते हैं ना सिंगुलर और Plural में, इसमें नाउन्स आते हैं मतलब संज्ञा आती है इसमें, ठीक है? तो वो मत सोचने लगना उड़ने वाला फ्लाई वो वर्ब होता है, ठीक है? Fly flies baby babies I E S ठीक है? वाई हट गया आई ई एस लग गया। लेडी लेडीज़ आपको सबको पता है लेडी क्या होता है? औरत। और लेडीज़ ज़्यादा औरतों के बारे में बात करनी है तो आई ई एस ठीक है? लीफ लीफ मतलब पत्ता लीव्स मतलब पत्ते। और यहाँ पे डिफरेंट हो गया एफ़ लगा हुआ है तो वी ई एस लगा है, ठीक है? लीफ का लीव्स मतलब हम ना english में हर बारी एक ही रूल से नहीं चल सकते। रूल चलता भी है कई बारी बट एक्सेप्शन भी बहुत बारी होता है कि उस रूल से हटकर ये ये चीज़ें हैं मतलब अपवाद होते ही होते हैं, ठीक है? लीफ का जैसे लीव्स है, ठीक है? एक पत्ता, बहुत सारे पत्ते लीव्स दो या दो से ज़्यादा। Knife K N I F E knife इसमें क्या है देखो के साइलेंट होता है, ठीक है? नाइफ इसको नाइफ बोलते हैं, और नाइफ का Plural होता है नाइव्स ठीक है? V E S knives wolf wolf क्या होता है? भेड़िया, ठीक है? और ज़्यादा भेड़ियों के बारे में बात करनी है तो wolves W O L V E S wolves तो I hope आपको बच्चों पता चल गया होगा कि किस तरह से singular को हम Plural में चेंज करते हैं। थोड़े डिफरेंट है ये, जब बार बार आप रीड करोगे बार बार मतलब फोर फाइव टाइम्स भी रीड करोगे तो आपको पूरा आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से इसको हम करते हैं। और फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन होगी तो मुझे बता देना। और इससे जो अगले एडवांस्ड है वो आपको नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे। मैं फाइव पार्ट्स में डिवाइड करके बना रही हूँ चेंज द नंबर की वीडियोस को, सो that आपको सब तरह से पता चल जाए कि किस तरह से हम चेंज करते हैं singular से Plural को। कि इसीलिए मैंने कहा कि सारे दे ही देती हूँ, ऑलमोस्ट आपको सारे मिल जाएँगे। तो I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि मुझे पता चल जाए कि आपको अच्छा लगा। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, ताकि ऐसी ही वीडियोस आपको मिलती रहें और आपकी नॉलेज बढ़ती चली जाए। और जब सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करोगे तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना और फिर ऑल को ज़रूर प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशंस जो आपको मिलती रहें। तो चलिए आज का वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। जल्दी ही मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर ऑफ योरसेल्व्स।